हिमाचल प्रदेश के बीजेपी उपाध्यक्ष राजीव भारद्वाज ने हिमाचल प्रदेश विधानसभा के एग्जिट पोल पर प्रतिक्रिया दी है। दरअसल 8 दिसंबर का इंतजार है जब मतगणना होगी। उस दिन गुजरात के साथ ही हिमाचल प्रदेश विधानसभा चुनाव के लिए भी मतगणना होगी। वोटों की गिनती का काम अलग अलग सेंटर में सुबह आठ बजे शुरू होगा। पहले डाक मतपत्रों की गिनती होगी, उसके बाद ईवीएम खुलेगी। इसे लेकर सभी पार्टियों के अपने अपने दावे हैं।
आठ तारीख को मतों की गणना हो रही है हिमाचल प्रदेश में और मैं इस चैनल के माध्यम से ये कहना चाहता हूँ कि आठ तारीख को भारतीय जनता पार्टी फिर से हिमाचल प्रदेश में सरकार रिपीट कर रही है और एक जो इतिहास था कि एक बार कांग्रेस, एक बार भारतीय जनता पार्टी, एक बार कांग्रेस, एक बार भारतीय जनता पार्टी, वो इतिहास भी बदलने जा रहा है। जो माननीय मुख्यमंत्री जी ने एक नारा दिया था कि हम इस बार रिवाज बदलेंगे, तो वो रिवाज बदल रहा है इस बार आठ तारीख को, ये मैं आपको बताना चाहता हूँ।
कांग्रेस पार्टी बार बार बोल रही है कि भारतीय जनता पार्टी सत्ता में नहीं आएगी, तो उसके ऊपर क्या कहना है आपका?
कांग्रेस के पास बोलने के लिए कुछ नहीं है। अब दो दिन तक तो उनको कुछ ना कुछ तो बोलना है, अपने आकाओं को कुछ तो हिसाब देना है, तो इसलिए वो बोलते हैं। लेकिन मुझे लगता है कि इन कांग्रेसी मित्रों ने जो एग्जिट पोल आए हैं कल, उनसे सबक नहीं लिया है। करीब करीब सभी प्रतिष्ठित न्यूज़ चैनल्स ने भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनाई है, भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं के, नेताओं के किए कामों पर मोहर लगाई है और वो इस पे टिप्पणी कर रहे होंगे। मुझे लगता है कि कांग्रेसी मित्रों को पता नहीं है कि जो एग्जिट पोल होता है ये कोई तुकबंदी नहीं है, ये एक विद्या है जिसको सिफोलॉजी बोलते हैं। मुझे लगता है कि मैं चैनल के माध्यम से उनको ये भी बताना चाहता हूँ, ये एक साइंस है, सिफोलॉजी है, और जो सिफोलॉजिस्ट हैं वो इसका आंकलन करते हैं और उस आंकलन से निकल कर आया कि भारतीय जनता पार्टी हिमाचल प्रदेश में फिर से सरकार बनाए।